राजन शाही के शो में कुल्वन्त को और धिलो और अनीता राज की एंट्री नई कहानी के साथ दिखेगा नया आपता जिहां छोटी सर्दानी में अपने कड़क किरदार कुल्वन्त को धिलो को निभाकर रैक्रस अनीता राज ने खर-घर में अपनी अलग बहजान बना ली चाप छोटा दी थी आज तक कुल्वन्त के कार में ही अनीता राज को याद किया जाता है वही अब खबरे सामने आई हैं कि राजन के शो युरिश्टा क्या कहलाता है नए जनरेशन लीप के साथ ही अनीता इक पर फिर से परदी पर दिखाई देंगे युरिश्टा की प्र राजन शाही ने अनीता राज के अलावा बाकी के नए स्टार्स को लेकर अभी कोई आधिकारी चानकारी नहीं दी लेकिन इसी के साथ उन्होंने लीप को भी कंफर्म कर दिया और ये भी कंफर्म कर दिया कि अनीता राज शो में एंट्री कर रही है अनीता का नाम टीवी के अनीता इस बार भी कुछ वैसे ही दमदार रोल को निभाती नज़राएंगी जो की नई कहानी में एक गुलंद केदार होगा जो राजन की बातों से भी साफ हो चुका है कि अनीता काफी इंपोर्टेंट रोल में नज़राएंगी राजन का शो है और अनीता की एंट्री है तो जहरत दोर पर किसी बड़े ही रोल में अनीता को कास्ट किया होगा बता दे कि अनीता राज जो कि पिछले दो तिन सालों में जोटी सर्दानी परिनीती और सावी की सवारी जैसे हिट शोज में नज़रा चुकी है वो अब स्राव प्रस के सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता जा रहा है हाला कि सीरियल में लीप लाने का कारण अभी तक साफ नहीं हो पाया लेकिन कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में ये बताया जा रहा है कि सीरियल के टीरपी पर पिछले कुछ वक्त से काफी असर पड़ा है इसी कारण से सीरियल में लीप लाया जा रहा है वही कुछ मेडिया रिपोर्ट का मानना है कि ये रिष्टा में अक्सर 4-5 साल लीपाता है और नई स्टार कास्ट के साथ सीरियल को आगे बढ़ाया जाता है इसी कारण से अब एक बार फिर से सीरियल में लीप लाया जा रहा है ताकि एक नई स्टार कास्ट के साथ सीरियल को आगे हाला कि अभी तक नई लिड स्टार्ट्स को लेकर किसी भी प्रकार की ऑफिशली जानकारी सामने नहीं आई हैं। हाला कि अब देखना ये है कि अनीता जो की अब फाइनल हो चुकी ने शो के लिए उनका इस शो में लुक कैसा होगा, खोडार कैसा होगा और कैसे कहानी की वुजान बनेंगी।